अलो दोस्तों केसे वाप सभी उमीद करता हूँ आप सभी बढ़िया होगे आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ HP 136W के अंदर इसमें एक मोडल ओर आता है 136WA जिसके अंदर वाई-फाई नहीं होता है और डबलू के अंदर वाई-फाई होता है इसके क्या क्वालिटी आने वाली है अंदर क्या क्या आपको मिलने वाला है पूरा का पूरा वीडियो है वो अंबोक्सिंग पर रहने वाला है तो इस प्रिंटर के आपको पूरी डिटेल दूगा कि पर पेस पे कितना कुछ पढ़ने वाला है सारी detail बताने वाला हूँ, इस box को हम लोग unbox करने वाले हैं, अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है, तो चैनल को subscribe जरूर करने हैं, तो चलिए आप बिना time waste के हुए video शुरू करते हैं, और हम लोग इस printer को unboxing करते हैं, तो चलिए देखते हैं, चलिए इसको open करते हैं, देखते हैं radic, तो इसके अंदर आपको कुछ details मेरे जाती है, आपको पbru глаз हुए, पुरी detail भू मिल जाती है, अगर आप वीडियो को के अंदरोम लोग च्छते हैं, तो प्रिंटर को कह से इंस्टब्स करना है, सारी detail हूए मिल जाएगा, तो आप चलिए, main printer पर आते हैं, उस printer को और वो देखते हैं कि प्रिंटर क्या है इसके अंदर हमें एक तो USB मिलने वाली है पर यह कर वो इसको पावर से करेक्ट करने वानी पावर के मिलने वाली है अब प्रिंटर के अंदर देखते हैं कि हमें क्या कुछ क्वालिटी मिलने वाली है और किस तरीके का printer आपो रहने वाला है quality आपको काफी premium quality आपो मिलने वाली है यहाँ पर पेज़ लोड कर सकते हो, इनको आपको निकालना है, अन्बोक्स करना है यहाँ पर आपको एक wifi option मिल जाता है, यहाँ पर बटन देख रहे हो, इसको प्रेस करके आपको connect कर सकते हो अगर आप comment में लिख दोगे कि इसके बारे में भी video बनाओ कि wifi कैसे connect करते हैं तो इस पर भी मैं आपको अलग से वीडियो बना के देखूंगा तो बाकि आपने printer देख लिया है, बहुत ही शांदार printer है और अगर आप per page पर कोश्ट करो तो 40-60 पेसे per page कोश्ट आती है इस पर अगर अगर हम लोग पर page निकाले तो बहुत ही शांदार quality मिलने वाली है और cartridge है वो ink वाला cartridge नहीं है जहाँ लेजर जेट है लेजर वाला print देख के अंदर वो निकलता है तो आई होप यह वीडियो आपके लिए helpful है अगर आप यह printer खरीदना चाते हो आपने e-meter के लिए, opes के लिए या कोई भी आप अगर के काम के लिए तो काफी genuine printer है बहुत ही शांदार quality हो आपको मिलने वाली है और service charge इसका बोले तो काफी कम मिलने वाला है अगर शाहिए आप market के अंदर change कर आऊगे तो यह जो future है इसके अंदर बहुत ही advanced future है और बड़ी future आपको मिलने वाला है